व्हाट्सअप गाइस कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग सही सलामत है। तो गाइस आपने कभी भी एक चीज नोटिस किया है कि आपका घर का आस पड़ोस में जितना भी electricity पोस्ट है या बिजली का तार है, ये सब में चिड़िया यानी पंछियों को बैठना देखने को मिलता है। और हमेशा आपका मन में एक सवाल जरूर आता होगा कि आखिर पंछियों को करंट क्यों नहीं लगता है भाई? और कोई भी चिड़िया यानी कोई भी पंछी जो सब तार में बैठा रहता है, वो सब में से कोई कोई 440 वोल्ट का होता है और कोई कोई 11,000 वोल्ट का होता है और कोई कोई 33,000 वोल्ट का होता है। लेकिन इतना ज़्यादा वोल्टेज होने के बाद भी पंछी वो सब तारों के ऊपर बैठ के आराम से मौज करता है। मतलब वो सब बिजली का तार इतना ज़्यादा खतरा और इतना ज़्यादा डेंजरस होता है ना कि एक सेकेंड से भी कम समय यानी नैनो सेकेंड में किसी का जान ले लेता है। लेकिन वो सब तार में कोई भी चिड़िया यानी कोई भी पंछी बैठने से कुछ भी नहीं होता है। लेकिन गाइस आपका मन में शायद और एक सवाल जरूर आ रहा है कि कोई भी चिड़िया अगर electricity का तार में बैठने से अगर करंट नहीं लगता है तो जो चमगादड़ होता है जो रात को बेसिकली निकलता है, जिसको हम लोग bats कहते हैं, वो सबको करंट क्यों लगता है? वो भी तो एक पंछी है, आखिर चमगादड़ यानी bats को क्यों करंट लगता है और बाकी चिड़िया को क्यों करंट नहीं लगता है? उसके पीछे क्या राज है, आइए जानते हैं इसके वीडियो के थ्रू। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस आप लोग ये तो जरूर जानते हैं कि कहीं पे भी electricity कनेक्शन देने के लिए दो तार का जरूरत होता है और वो दो तारों में से एक होता है प्लस लाइन और दूसरा होता है माइनस लाइन। और ये दो तारों का मदद से लाइट जलता है, पंखा घूमता है और बाकी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स चलता है। तो जब भी कोई भी पंछी electricity का तार में बैठता है तो उन्हें करंट नहीं लगता है। उसका कारण ये है कि पंछी सिर्फ एक तार के ऊपर बैठता है, वो अपना दोनों पांव एक ही तार में जमाए रखता है, जिसकी वजह से दूसरा तार के साथ कोई भी कनेक्शन नहीं हो पाता है और सर्किट भी पूरा नहीं होता है। सर्किट पूरा कैसा होता है, जैसे कि एक तार, जैसे कि प्लस वाला तार और माइनस वाला तार एक होने से, एक साथ लगने से ही सर्किट प्रोड्यूस होता है, यानी करंट प्रोड्यूस होता है प्लस माइनस मिलके। लेकिन कई भी पंछी एक ही तार में बैठा रहता है, या तो प्लस वाला तार में नहीं तो माइनस वाला तार में। लेकिन उन लोगों का अगर प्लस तार में बैठा है तो उन लोगों का माइनस वाला तार के साथ कोई कनेक्शन नहीं रहता है। अगर माइनस वाला तार में वो लोग बैठे रहते हैं तो प्लस वाला तार के साथ उन लोगों का कुछ कनेक्शन नहीं रहता है, जिसकी वजह से उन लोगों का करंट नहीं लगता है। और आप लोगों ने बहुत सारा ऐसा इलेक्ट्रीशियन देखा होगा जो लोग आसानी से कोई भी electricity का तार को टच कर देता है, यानी खुद को अर्थिंग से दूर रखते हुए electricity का कोई भी सिंगल तार को, एक तार को टच करने से करंट नहीं लगता। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारा इलेक्ट्रीशियन लोग क्या करता है, काठ का सामान या काठ का टेबल या प्लास्टिक का कोई भी सामान के ऊपर खड़ा होके नंगे हाथ क्या करता है, electricity का कनेक्शन दे देता है। यानी सर्किट पूरा नहीं होने की वजह से उनका शरीर में करंट अटैक नहीं करते। सर्किट पूरा तभी होता है जब आप at the same time plus line और माइनस लाइन दोनों में आप हाथ लगाएंगे।
तब सर्किट पूरा हो जाएगा और आपको करंट अटैक ज़रूर करेगा। लेकिन गलती तो तब हो जाता है जब हम लोग ज़मीन पे खाली पैर खड़ा होके, नंगा पैर खड़ा होके हम लोग electricity का तार को छू लेते हैं, क्योंकि ज़मीन पे हमेशा अर्थिंग रहता है। और हालांकि electricity मैकेनिक और इलेक्ट्रीशियन लोग जिस तरह करता है, आप लोग घर में बिल्कुल भी करने के लिए कोशिश भी मत कीजिए, क्योंकि उन लोग बहुत सावधानी के साथ करता है, बहुत सेफली और बहुत प्रैक्टिस के साथ वो लोग करता है। तो गाइस आइए अब जानते हैं चमगादड़ को यानी एक bats को क्यों करंट लगता है, वो भी तो एक चिड़िया है। तो गाइस मरा हुआ चमगादड़ को बिजलियों का तारों में लटकते हुए देखना ये कोई नया बात नहीं, ये हम सब लोगों ने देखा है। ये देखने के बाद हम सबका मन में एक सवाल जरूर आता है कि चमगादड़ भी और पक्षियों की तरह एक पक्षी है, लेकिन दूसरा पक्षियों को अगर करंट नहीं लगता है तो चमगादड़ को करंट क्यों लगता है? इसका पीछे का रीजन ये है कि जितना सारा चमगादड़ करंट लग के मौत हो जाता है, वो सब का रीजन ये है, वो सब का कारण ये है उन लोगों का विंग्स। जी हाँ, उन लोगों का पंख के वजह से उन लोगों का मौत होता है। और चमगादड़ को और पक्षियों से अलग इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो लोग उल्टा लटकते हुए बैठता है, उन लोगों का बैठने का पोजीशन टोटली अलग होता है। उल्टा लटक के बैठने की वजह से ज्यादातर चमगादड़ का जान का खतरा आ जाता है। और चमगादड़ को करंट तब तक नहीं लगता है जब तक वो अपना पंख को हिला के दूसरा वाला तार पर कनेक्शन या टच ना करे, तब तक उसको करंट नहीं लगता। दरअसल चमगादड़ दूसरा पक्षियों की तरह सीधा बैठ नहीं पाता है, चमगादड़ हमेशा उल्टा बैठता है और उनका जो पंख होता है बहुत बड़ा बड़ा होता है। तो कई बार क्या होता है, गलती से पंख जाके दूसरा वाला तार में टच हो जाता है, जिसका वजह से सर्किट पूरा हो जाता है और उनका मौत हो जाता है। तो गाइस आज का वीडियो में बस इतना ही। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया कि पंछियों को करंट क्यों नहीं लगता है और वैसे ही एक पंछी चमगादड़ को करंट क्यों लगता है। वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।